Class eighth less English reader lesson four computer hacking a real threat. What is hacking? Hacking means to किसी भी चीज़ को कोई चीज़ चुरा लेना। कंप्यूटर पे से एक कोई भी डाटा या आपका कोई भी डॉक्यूमेंट का चोरी हो जाना या दूसरे के पास पहुँच जाना, ये बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा आजकल पॉपुलर हो गया है और इसीलिए हमें किसी भी अपने कंप्यूटर कंप्यूटर को किसी भी पर्सनल कंप्यूटर के साथ कभी भी लिंक नहीं करना चाहिए और उसमें एक ना ही कोई आउटपुट ऐसी यूएसबी पोर्ट या सीडी डीवीडी वाली डिवाइसेस जो है वो किसी से शेयर करनी चाहिए। Hobbling of a computer in in the manner में मे इम्प्रूव सिक्योरिटी. इससे हमारी सिक्योरिटी जो है वो बनी रहती है। हम उसके ऊपर अपना कंट्रोल बनाए रख सकते हैं और हमारी एफिशिएंसी और जो हम यूज़फुल यूज़फुल है वो हमारे लिए कंप्यूटर, हम उसको प्रॉपरली यूज़ कर सकते हैं। किसी भी और नहीं तो क्या होता है इससे कि कंप्यूटर में वायरस आ जाता है। वायरस का आना क्या है, जिसमें आपका कोई भी प्रोग्राम या जो भी डॉक्यूमेंटेशन डाउनलोडेड है उसको आ, उसको ख़राब कर देना। उसके बीच में जैसे हमारी बॉडी में कोई वायरस आ जाता है और उससे हमारी बॉडी में प्रॉब्लम्स क्रिएट होनी शुरू हो जाती हैं, उसी तरह से कंप्यूटर में वायरस आने पर कंप्यूटर की एफिशिएंसी जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। और हम ये देखते हैं कि इस चीज़ को बचाने के लिए बहुत से तरीके अपनाए गए हैं। सबसे पहली चीज़ यही है, इस हैकिंग को रोकने के लिए हमें अपने कंप्यूटर को कभी भी दूसरे के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। और फास्ट ट्रैक कंप्यूटराइजेशन है, आज हम देखते हैं कि हमारी लाइफ के हर फील्ड में कंप्यूटर का यूज़ हो रहा है। गवर्नमेंट नेटवर्क्स जो हैं वो सब हर सेंटर में, हर ऑफिस में, हर कंपनी में कंप्यूटर सर्वर्स के द्वारा यूज़ किए जा रहे हैं। इसलिए इसको हमें रोकने के लिए सबसे पहले हमें अपने सिक्योरिटी सिस्टम पे ध्यान देना होगा और उसका बहुत ज़्यादा उसके ऊपर अपना कंट्रोल रखना होगा। आज भी हम देखते हैं ऑफिसेज़ में, कंपनीज़ में जो बड़े ऑफिशियल्स हैं उनको ये राइट है कि वो अपना पर्सनल कंप्यूटर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसको वो लॉक करके रखते हैं, उनका अपना पासवर्ड होता है जिसे हमें किसी के साथ भी शेयर नहीं करना चाहिए। इस तरह के सिक्योरिटी को रोकने से रोक कर हम हम अपने कंप्यूटर पे और अपने सिस्टम पे कंट्रोल रख के इस हैकिंग को रोक सकते हैं। Thank you.